Hello my dear student, welcome back to my channel. दोस्तों आज हम लोग सीखने वाले हैं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, वो भी आफबाऊ के नियम से, ठीक है। तो दोस्तों आइए आज हम लोग सीखेंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, जो class tenth, ninth, eleventh, twelve सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखना और मिस नहीं करना है। अगर आप लोग चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल के बटन को प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों आइए हम लोग शुरू करते हैं और आप लोगों को I hope कि समझ में आ जाएगा बहुत ही अच्छी तरह से। तो आइए हम देखते हैं। मैंने ये देखो जो बोरबरी का नियम था उसमें चार कक्षाएं होती हैं और चार कक्षा इस प्रकार से होती हैं। जैसे जो नाभिक होता है प्लस और माइनस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं, तो वो किस प्रकार से घूमते हैं तो आइए हम इसमें देखते हैं। ये आपका देखिए टू एन स्क्वायर के रूप में रहते हैं। एक सूत्र होता है टू एन स्क्वायर। अगर हम यहाँ एक मान रखते हैं तो एक का जब हम स्क्वायर करेंगे तो एक ही होगा और दो, यानी कि के में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो होते हैं। अगर हम दो देखिए, दो के एल एम एन, ये चार कक्षाओं का नाम होता है। क्या होता है, ये चार कक्षा जो होते हैं उनका नाम होता है। तो इसी प्रकार से चारों कक्षा का नाम होता है के एल एम एन। और इसमें इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं के में, तो आइए मैं आप लोगों को बताता हूँ के में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, एल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं और एम में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। के में जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या है वो कितनी होती है, तो टू एन स्क्वायर के रूप में होता है। तो यहाँ हम एक रखेंगे जब एन का मान, जब हम यहाँ एक रखेंगे एन का मान तो यहाँ दो हो जाएगा, एक का स्क्वायर एक ही होता है। यहाँ जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी दो होगी। तो के यानी कि पहले कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और के एल, एल में अगर हम यहाँ एन की संख्या दो रखते हैं तो दो का स्क्वायर होगा चार और चार दूनी आठ, यानी कि एट। एल में कितने इलेक्ट्रॉनों की संख्या, एट इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ठीक है। ऐसे आप लोग ध्यान से देखिए। अब यहाँ हम आते हैं के एल एम, यहाँ हम तीन रखते हैं और तीन का स्क्वायर नाइन और नाइन टू जा एट्टी, दो आठ अट्ठारह। अब हम देखते हैं एन में कितने इलेक्ट्रॉन की संख्या, एन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या यहाँ चार रखेंगे, चार चौक सोलह, सोलह दूना बत्तीस। ये था बोरबरी का नियम, लेकिन इसी पर आधारित है आफबाऊ का नियम। तो के में दो इलेक्ट्रॉन रहते हैं, एल में आठ इलेक्ट्रॉन, एम में अट्ठारह इलेक्ट्रॉन और एन में बत्तीस इलेक्ट्रॉन। अब हम आते हैं आफबाऊ के नियम पर। आफबाऊ के नियम के लिए आप लोगों को चार, चार बातें ध्यान में रखनी है, यानी कि चार अक्षर, वो हैं एस पी डी एफ।
एस पी डी एफ, ये हैं आफबाऊ के नियम, ठीक है। आफबाऊ के नियम में आप लोगों को ध्यान में रखना है एस पी डी एफ, ठीक है। और एस पी डी एफ, अब इसमें कितने इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है, तो दोस्तों इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है यस पर, यस में जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है वो दो होती है। कितनी होती है? दो होती है। और पी में जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है वो सिक्स होती है। और डी में इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो होती है वो टेन होता है। और एफ में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितना होता है दोस्तों? फोर्टीन होता है, ठीक है। यस में दो इलेक्ट्रॉन की संख्या, पी में सिक्स इलेक्ट्रॉन की संख्या, और हम इसे इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। देखिए दोस्तों दो और पी में सिक्स। और अब देखिए यहाँ आप लोगों को ये पता चल गया कि यस में दो इलेक्ट्रॉन। अब एक एक कक्षक देखिए यहाँ के एल एम एन। अब देखिए दोस्तों हमें इसे पूरा करने के लिए पहले में दो है, ठीक है, तो के में जो होगा दोस्तों के, पहला कक्षक के, के में केवल रहेगा के, के में केवल रहेगा वन यस, कितना वन एस टू, कितना रहेगा वन एस टू। दोस्तों वन एस टू लिख सकते हैं या यस की घात टू लिख सकते हैं, ठीक है। और ये हमारा पहला कक्षक है और ये हमारा दूसरा कक्षक है। दूसरे कक्षक में हमें देखिए क्या है, के एल, और एल में जो होता है तीसरा कक्षक हमारा है एल एम, ठीक है। और अभी मैं आप लोगों को समझाता हूँ। और चौथा कक्षक हमारा है एन, ठीक है। चारों कक्षक आप लोग याद रखिए। फिर हमें चलना है, इसमें हमें लेना है, देखिए इसमें ले, मैंने ले लिया केवल एस टू, एस टू मैंने केवल ले लिया। अब हमें इसमें जो लेना है, अब दोस्तों हमें इसमें केवल यस लेना है और इसमें हमें यस पी, केवल यस और P, S P D F वाला हम कर रहे हैं तो यस पी दो लेना है, दूसरे कक्षक में दो अक्षर, और तीसरे में यस पी डी ये तीन लेना है, ठीक है, यस पी डी। और चौथे में हमें लेना है यस पी डी एफ, ठीक है, इतना लेना है। अब हमें तो पता है कि इस पे दो होता है, इस पे सिक्स होता है, इस पे दो होता है, इस पे सिक्स होता है, इस पे टेन होता है, ठीक है। और इस पे जो हमारा होता है दोस्तों, इस पे भी टू होता है और इस पे भी सिक्स होता है और इस पे टेन होता है और इस पे फोर्टी, फोर्टीन होता है। अब सभी को हम काउंट करते हैं, ठीक है। के में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो दो इलेक्ट्रॉन हैं। एल में कितने होते हैं? आठ इलेक्ट्रॉन, तो छः और दो आठ इलेक्ट्रॉन। और तीसरी कक्षा की यम में कितने होते हैं? अट्ठारह इलेक्ट्रॉन, तो दस छः सोलह दो अट्ठारह इलेक्ट्रॉन। और एन में कितने होते हैं? बत्तीस इलेक्ट्रॉन, तो दस छः सोलह सोलह और सोलह और चौदह देखिए आठ, दस, अट्ठारह, दस, अट्ठाईस, चार, बत्तीस, ठीक है, ये आपके हो गए इलेक्ट्रॉन, ऐसे हमें रखना है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों ये आप लोगों को पता चल गया। अब हम लोग देखते हैं कुछ चीज़ों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। अब हमें किस प्रकार, अब हमें देखिए थोड़ा एक स्ट्रक्चर आप लोग देख लीजिए, वो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वो स्ट्रक्चर आप लोगों के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को किस प्रकार से आफबाऊ का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करना है, पहले आप लोगों को लिखना है वन एस, ठीक है, फिर इधर लिखना है, आइए मैं आप लोगों को लिख देता हूं, फिर मैं आप लोगों को समझा देता हूं। तो दोस्तों ये देखिए, ऐसे ही हमें इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करने हैं। यहाँ वन एस, यहाँ वन एस है, इसका अर्थ है यहाँ दो इलेक्ट्रॉन, अगर एक भरना है तो एक हीलियम का, ठीक है, और हाइड्रोजन का इसमें हो सकता है। पहले हमें वन एस वन, वन देखिए one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, four, अब हमें three D ten, four S के बाद three D ten, three D ten के बाद फोर पी सिक्स, फिर फाइव एस, फिर फोर डी, फिर फोर डी के घात कितना टेन, और फिर हमें फाइव पी की घात सिक्स, और यहाँ फिर सिक्स एस, सिक्स एस, ऐसे आप लोगों को तीस तक इसमें दिखाया गया है। और आप लोगों को इसी प्रकार से लिखना है, और आप लोग इसे नोट्स करना चाहते हैं तो नोट्स कर सकते हैं। किस प्रकार से, आइए मैं आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। ऐसे दोस्तों आप लोगों को करना है one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, four, three D ten, ये टेन है दोस्तों, और फोर पी सिक्स, फिर four, five S two and four D ten. इधर आइए, ये अब हम ये कितने तक कर सकते हैं, इतने में ही देखिए, इतने में हम कितना कर सकते हैं, कितने परमाणु क्रमांक तक, अभी आप लोग सीख जाएंगे। दो अपवाद है जो कि चौबीस क्रोमियम का और जो नाइन ट्वेंटी नाइन है, ठीक है, ये अपवाद है, उसे हम लोग आप लोगों को बताएंगे। दो दो चार छः दस, दो बारह छः अट्ठारह, अट्ठारह दो बीस, बीस दस तीस, तीस छः छब्बीस, तीस छः छत्तीस, छत्तीस दो अड़तीस, दस अड़तालीस, इतने में ही आप अड़तालीस तक कर सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, ठीक है, अड़तालीस तक। तो दोस्तों आई होप कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अब हम लेते हैं कुछ चीज़ों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करने के लिए, जो कि हम आप लोगों को सिखाएंगे। पहले हम लेते हैं कुछ का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं। जैसे एक परमाणु क्रमांक किसका होता है, नहीं याद है, याद कर लीजिए, अगर नहीं जानते हो तो बता दीजिए, मैं आप लोगों को अच्छे से अच्छे टिप्स एंड ट्रिप्स दूंगा। एक जो होता है दोस्तों वो होता है किसका, हाइड्रोजन का।
हाइड्रोजन का एक परमाणु क्रमांक होता है, कितना होता है? एक। इधर आइए दोस्तों थोड़ा सा, ये एक परमाणु क्रमांक होता है। इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा वो होगा one S one, one S one, क्योंकि दोस्तों इसमें एक ही इलेक्ट्रॉन है। ऐसे में आप लोगों को अभी तीस तक कराऊंगा, तीस तक नहीं लेकिन बीच बीच में सभी को कराऊंगा। अब हम लेते हैं किसका, ऑक्सीजन का एट है। एट किसका है? ऑक्सीजन का। ऑक्सीजन का एट है। अब हम इसका कैसे करेंगे? ऑक्सीजन का एट है, कितना होता है? एट। तो हम करेंगे one S one, sorry two S में कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं? दो। तो दोस्तों इसका one S two, two S two, कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? दो और दो चार, ठीक है, टू एस टू। अब हमारा होगा ऑक्सीजन का टू पी सिक्स होते हैं पी में, लेकिन हमारा फोर ही बचता है तो फोर ही रहेगा, ठीक है। ऐसे करना है आफबाऊ के नियम से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। अब हम लेते हैं दोस्तों ग्यारह, जिसका होता है एन ए, एन ए। और अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नहीं जानते हैं तो इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना नहीं निकाल पाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नहीं जानते हैं तो कुछ अभिक्रिया में भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का काम होता है। इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना class 10 में है और पूछा भी जाता है। अब इसका देखिए दोस्तों one S two, two S two, two P six, two P six मैंने लिख दिया। अब दस हो गए, अब थ्री एस वन। अब दोस्तों इससे हम एक बात पहचान सकते हैं, कौन सी बात कि इसमें देखिए ये जो यस आ गया, ये यस ब्लॉक का तत्व है, जाके देख लीजिए, यस ब्लॉक का तत्व है, ठीक है, यस ब्लॉक का तत्व है, आप जाके देख लीजिए। और ये भी यस ब्लॉक का तत्व है। अब हम देखते हैं दोस्तों आगे, आगे देखिए हमारा आता है, चलिए मैं ले लेता हूं एल्यूमिनियम, जिसका परमाणु क्रमांक होता है तेरह, थर्टीन, एल्यूमिनियम, ठीक है। एल्यूमिनियम का आइए हम लोग परमाणु यानी कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं। One S two, two S two, two P six, three S two. अब देखिए एल्यूमिनियम का, अब दोस्तों एल्यूमिनियम का हो गया इतना। अब एल्यूमिनियम का यहाँ कितना हो गया, दस दो बारह। अब यहाँ हो जाएगा दोस्तों, वो याद है आप लोगों को, one S two, two S two, two P six, three S two, three P one, क्योंकि भाई वन ही तो बचा है तो वन ही तो रहेगा। आगे देखते हैं, ऐसे हम लोग आगे तक जाएंगे। अगला हमारा है, चलिए मैं ले लेता हूं दोस्तों पंद्रह नंबर या सोलह ले लेते हैं। सोलह, सोलह किसका है, सिक्सटीन किसका परमाणु क्रमांक है, किसका है, सिक्सटीन।
सल्फर का, और सल्फर का आइए निकालते हैं। One S two, two S two, two P six, three S two और थ्री पी। अब हम लोग जोड़ेंगे, दो दो चार छः दस दो बारह और चार सोलह, हो गया भाई सल्फर। ठीक है, तो ये हो गए। अब हम आगे देखते हैं उन्नीस का। ठीक है, क्लोरीन का चलिए देख लेते हैं। सत्रह, सत्रह क्लोरीन है तो क्लोरीन का आइए देखते हैं। क्लोरीन, क्लोरीन देखिए छोटे लेटर में है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P. चलिए हम लोग जोड़ लेते हैं, दो दस दो बारह पाँच सत्रह हो गया। बहुत इजी है, केवल आप लोगों को ट्वेंटी फोर और क्रोमियम का और आपका कॉपर का हार्ड है उसमें अपवाद है, उसे मैं बताऊंगा अभी, लेकिन ऐसे हम करते हैं। स्कैंडियम इक्कीस है, इक्कीस का देख लेते हैं दोस्तों। इक्कीस का होता है वन एस टू, स्कैंडियम का कितना होता है इक्कीस, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six. हम जोड़ते हैं छः चार दस छः सोलह दो अट्ठारह, अट्ठारह के बाद आइए मैं आगे देखता हूँ। अब हम यहाँ रख देते हैं फोर एस टू, याद है थ्री डी पीछे है, आप जोड़ते हैं दो दस छः सोलह दो अट्ठारह दो बीस। अब हम लिख देते हैं कितना, three D one, three D one. ठीक है, तो आगे हम देखेंगे। अब हम लोग देखने वाले हैं अपवाद वाला, फिर हम लोग और देखेंगे। अगर आप लोगों को कोई शक हो तो ये जाके देख लीजिए, डी ब्लॉक का तत्व है, डी है लास्ट में, डी ब्लॉक का तत्व है, जाके देख लीजिए। अब हम लोग देखने वाले हैं किसका, क्रोमियम का और कॉपर का और जिंक का, तीन लोगों का देखेंगे। किसका, क्रोमियम सी आर। आपके बुक में क्या लगा होगा, ये स्टार लगा होगा, क्योंकि ये भाई अपवाद है तो इसलिए स्टार लगा होगा। ठीक है, आइए हम देखते हैं। आप लोग इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो लिखेंगे one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two. ठीक है, आप जोड़ते हैं छः चार दस दस छः सोलह दो अट्ठारह दो बीस, और यहाँ आप लोग लिख देंगे थ्री डी फोर, चौबीस हो गया, थ्री डी फोर, लेकिन ये गलत है, अपवाद है दोस्तों, अभी आप लोग समझ जाएंगे। यहाँ हमें क्या करना है, यहाँ हमें करना है कि दो, दोस्तों ऐसे लिखना है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S one कर देना है। और यहाँ हमें कर देना है three D five, four S one कर देना है और थ्री डी फाइव कर देना है। बस इतना ही करना है, आपका सही हो जाएगा। अब हम देखने वाले हैं जो कि उनतीस पर कॉपर है, उनतीस नंबर कॉपर, इसमें भी आपका स्टार लगा होगा, ठीक है। तो आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाए तो ऐसा लिख देना है। अब इसका हम लोग साधारण रूप नहीं बताएंगे, आप लोगों को सीधा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सही रूप बताएंगे, ठीक है। यहाँ करेंगे, आइए देखते हैं, one S two, two S two, देखिए जो अपवाद है उसे मैं कलरदार पेन का इससे लिखता हूँ, लेकिन बोर्ड एग्जाम में कलरदार पेन का यूज नहीं करना। Three P six, three S two, three P six, ये दोस्तों टू है, और फोर एस टू की जगह फोर एस वन कर देना है, और यहाँ हमें थ्री डी टेन कर देना है। यहाँ नाइन हो जाता है लेकिन हमें इसे पूरा करने के लिए टेन कर देना है, ठीक है। ये आपका सही रूप है। और ये दोनों जो है दोस्तों, ये दोनों, ये दोनों अपवाद हैं, अपवाद है, ठीक है। तो इसे याद रखना। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को बता दिया है, इतना आप लोग कर सकते हैं, बहुत ही इजी है। इतना आप लोगों को मैंने तीस तक बता दिया है और आप लोग ऐसे बीच-बीच में जान जाएंगे, बहुत ही इजी है। और आप लोग डरिए मत, मैं आप लोगों को पूरा सिलेबस पढ़ाऊंगा और अच्छी तरह से पढ़ाऊंगा और इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना आप लोगों को बताऊंगा। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो electronic vinayas की तरफ से यार वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप लोगों को कोई भी सुझाव हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। एजुकेशन से संबंधित इस चैनल पे आप लोगों को लगातार वीडियो मिलता रहेगा। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।